वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि John Cena का हमें रिटर्न कब तक देखने को मिलेगा, इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है, इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड क्या the beast incarnate Brock Lesnar हमें फास्ट लेन में देखने को मिलेंगे, इनका मैच शेड्यूल है। एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं जो कि Randy Orton और Bray Wyatt के अपडेट के बारे में, और भी अच्छी खासी अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके सो चलते हैं फिर अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। ओके सो फर्स्ट बात कर लेते हैं भाई WWE के अटेंडेंस को लेकर। समर स्लैम का अटेंडेंस हमें कितना देखने को मिला था। जैसा कि हमने देखा WWE यहां पर अनाउंस करते हुए दिखाई देती है समर स्लैम के अंदर कि उनसठ हजार एक सौ चौरानवे यानी कि fifty nine thousand one hundred ninety four लोग वहां पर अटेंडेंस में है समर स्लैम के, लेकिन एक्चुअल यहां पर इतना अटेंडेंस नहीं था। जो एक्चुअल रसल टिक्स की तरफ से अपडेट देखने को मिला है, जो एक्चुअल अटेंडेंस था वो था 51,477 यानी कि इक्यावन हजार चार सौ सतहत्तर अटेंडेंस यहां पर था, जो कि WWE ने यहां पर थोड़ा बढ़ा चढ़ाकर 59,000 यहां पर दिखाया। ऐसा कुछ हमें यहां पर अपडेट देखने को मिल रहा है। इसको लेकर आप लोग के क्या थॉट्स है कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है राउडी Ronda Rousey को लेकर। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि भाई Ronda Rousey के साथ में जो सिचुएशन देखने को मिल रही थी करंटली, उसको लेकर पहले भी अपडेट आया था कि हो सकता है WWE यहाँ पर मतलब Ronda Rousey से डन होते हुए दिखाई दे जाए और Ronda Rousey WWE से डन होते हुए दिखाई दे जाए, वो मे बी क्विट करते हुए दिखाई दे सकती है। सो डेव मेल्टजर का यहाँ पे कहना है कि जो Ronda Rousey है वो मे बी डन हो चुकी है WWE से और वो अब हमें WWE के साथ में नहीं देखने को मिलेंगी आफ्टर समर स्लैम, ऐसा कुछ यहाँ पर डेव मेल्टजर का कहना था। Let's see वैसे Ronda Rousey को लेकर WWE की तरफ से क्या कुछ स्टेटमेंट देखने को मिलता है या फिर नहीं देखने को मिलेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है the head of the table the tribal chief Roman Reigns को लेकर। तो भाई Roman Reigns की तरफ से समर स्लैम के मैच के बाद इनकी तरफ से फाइनली एक ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर Roman Reigns ट्वीट करके कहते हुए दिखाई देते हैं कि umbrella service still the only tribal chief, ऐसा कुछ हमें यहां पर ट्वीट देखने को मिलता है। यानी कि यहां पर Roman Reigns कहते हुए दिखाई देते हैं कि स्टिल अभी जो ट्राइबल चीफ है वो Roman Reigns ही हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहां पर Roman Reigns की तरफ से ट्वीट देखने को मिलता है। वैसे इसको लेकर आप लोग के क्या थॉट्स है भाई कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। भाई Roman Reigns का स्वैग है वो तो। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, सो ये अपडेट हमें यहां पर देखने को मिल रहा है जो कि जे ऊसो को लेकर। तो भाई जे ऊसो ने इस साल एक काफी इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड बनाया है और रिकॉर्ड यहां पर है जो कि जे ऊसो का पेपर व्यू के अंदर मेन इवेंट करने का। तो जे ऊसो ने रसलमेनिया जो 39 देखने को मिला था नाइट वन के अंदर मेन इवेंट किया था, एंड then इसके बाद मनी इन द बैंक के अंदर मेन इवेंट किया, अब समर स्लैम के अंदर मेन इवेंट किया, यानी कि तीन बड़े पेपर व्यू के अंदर इन्होंने मेन इवेंट किया है। और इस साल ये इनका एक काफी इंप्रेसिव रिकॉर्ड है कि तीन पेपर व्यू के अंदर इन्होंने मेन इवेंट किया है, जो कि WrestleMania, Money in the Bank और समर स्लैम, जो कि डेफिनेटली एक काफी बड़ा रिकॉर्ड है। एंड Roman Reigns के साथ में जो मैच देखने को मिला जे ऊसो का, वो उनके करियर का सिंगल यानी कि करियर सिंगल काफ़ी बड़ा मैच था जो कि 36 मिनट अराउंड यहाँ पर देखने को मिला था। तो उनके सिंगल्स करियर का ये एक काफ़ी बड़ा मैच था। तो भाई जे उसो भी अपनी तरफ से काफ़ी बढ़िया बढ़िया रिकॉर्ड बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। वैसे अगले अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें यहाँ पर Roman Reigns के एक और कजन को लेकर देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Roman Reigns का एक और कजन जिसका नाम जेकब फाटू है, जो कि फिलहाल के टाइम पे एमएलडब्ल्यू के अंदर काम करते हैं, इनकी तरफ से एक ट्वीट देखने को मिलता है जहां पर इनका यह कहना था कि bottom of the third inning, यानी कि अभी तो यहां पर शुरुआत है, थर्ड इनिंग की शुरुआत, तो ऐसा कुछ यहां पर हमें इनकी तरफ से देखने को मिलता है। तो भाई इनका मतलब कहने का क्या मतलब है कि ये भी इन्वॉल्व होंगे इसके अंदर। वैसे टीज तो यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग देखने को मिला है जैकब फाटू की तरफ से। अब let's see क्या फ्यूचर में इनका इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलता भी है या फिर ब्लड लाइन के साथ में नहीं। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ। सो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि डेव मेल्टजर की तरफ से कल अपडेट देखने को मिला था कि जो the beast incarnate Brock Lesnar है वो पे बैक पेपर व्यू के अंदर देखने को मिलेंगे। एंड जैसा कि उन्होंने कहा था उनको एडवर्टाइज किया जा रहा है। एंड ऑल्सो अब यहाँ पर एक और काफी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट देखने को मिली है जो कि क्रिस द रेसलिंग इन्फॉर्मर की तरफ से देखने को मिली है। मैं स्क्रीनशॉट हो सके तो डाल दूंगा, जहां पर क्रिस द रेसलिंग इन्फॉर्मर का यह कहना है कि जो हमें Brock Lesnar है वो फास्ट लेन पेपर व्यू के अंदर भी नजर आ सकते हैं। यानी कि Brock Lesnar सिर्फ हमें पे बैक पेपर व्यू के अंदर ही नहीं, वो फास्ट लेन पेपर व्यू के अंदर भी देखने को मिलेंगे। ऐसा कुछ यहां पर इनको लेकर रिपोर्ट देखने को मिल रहा है। सो बात कर लेते हैं John Cena के बारे में। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि 16 time world champion John Cena को लेकर सभी को इंतजार रहता है कि भाई John Cena हमें कब तक WWE के अंदर देखने को मिलेंगे। सो फाइनली इनको लेकर अपडेट देखने को मिल चुका है रेसलिंग ब्लॉग की तरफ से, जिनका यह कहना है कि जो 16 time world champion John Cena है ये हमें इनका रिटर्न देखने को मिल सकता है और वे रिटर्न हमें रॉयल रंबल के आसपास देखने को मिलेगा। लेकिन फिलहाल के टाइम पे मतलब इस साल तो शायद से हमें रिटर्न ना देखने को मिले, लेकिन अगले साल रॉयल रंबल के आसपास रिटर्न देखने को मिलेगा। और बताया यह जा रहा है कि WWE होप कर रही है कि John Cena रॉयल रंबल और रसलमेनिया 40 इन दोनों पेपर व्यू के अंदर कंफर्म हो और इन दोनों पेपर व्यू के अंदर वो मैच रसल करे, ऐसा कुछ हमें यहाँ पर John Cena को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है। यानी कि John Cena हमें हो सकता है रॉयल रंबल 2024 के अंदर और रसलमेनिया 40 के अंदर इन दोनों पेपर व्यू के अंदर आते हुए दिखाई देंगे, जो कि John Cena के फैंस के लिए ऑब्वियसली काफी बड़ी न्यूज है। इसको लेकर आप लोग के क्या थॉट्स है भाई, कमेंट में ये भी बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ। सो, ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है the viper Randy Orton and Bray Wyatt को लेकर। तो समर स्लैम के अंदर हमें काफी बड़ी डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली, जहां पर ना ही रैंडी ओटन का रिटर्न देखने को मिला ना ही Bray Wyatt देखने को मिले। अब ये रेसलिंग सोर्सेज की तरफ से अपडेट्स देखने को मिली थी कि रैंडी ऑर्टन देखने को मिलेंगे। पीडब्ल्यू इंसाइडर ने कहा भी था कि हो सकता है कि हमें रैंडी ऑर्टन देखने को मिल जाए, वो डेट्रॉइट में ही है, लेकिन वैसा कुछ हमें यहाँ पर नहीं देखने को मिला। सो फिलहाल के टाइम पे वो रिटर्न क्यों नहीं देखने को मिला, इसको लेकर कोई क्लियर अपडेट तो है नहीं, लेकिन यहाँ पर यह अपडेट देखने को मिल रहा है फिलहाल के टाइम पे कि जो रैंडी ऑर्टन का हमें रिटर्न देखने को मिलेगा वो रिटर्न होगा, लेकिन जो रिटर्न होगा वो एज अ हील देखने को मिलेगा, और जो हमें यहाँ पर रिटर्न देखने को मिलेगा Bray Wyatt का वो एज सेम कैरेक्टर जो हमें पहले देखने को मिल रहा था रिटर्न के बाद एक्सट्रीम रूल्स के, वही वाला कैरेक्टर देखने को मिलेगा। अंकल हाउडी भी देखने को मिलेंगे, लेकिन ये दोनों सुपरस्टार इनका जो रिटर्न है वो थोड़ा बहुत हमें डिले होते हुए दिखाई देगा, लेकिन ये दोनों सुपरस्टार्स हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा टफ हो चुकी है फैंस के लिए, क्योंकि फैंस अगर इनका सुपरस्टार या ऐसे सुपरस्टार्स हैं जिनका रिटर्न नहीं होता है तो ऑब्वियसली फ्रस्ट्रेटेड हो ही जाते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर फ्रस्ट्रेशन फैंस का देखने को मिल ही रहा है Randy Orton and Bray Wyatt के रिटर्न को लेकर। Let's see भाई कब तक देखने को मिलता है, होप करते जल्दी ही Randy Orton and Bray Wyatt का रिटर्न देखने को मिले। अभी कब तक रिटर्न देखने को मिलेंगे इसको लेकर क्लियरली कोई अभी अपडेट तो है नहीं, लेकिन रैंडी ऑर्टन और ब्रे हमें हो सकता है जल्द ही रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए। सो, इन सारे अपडेट्स के ऊपर आप लोग के थॉट्स, आप लोग के ओपिनियन क्या है भाई कमेंट सेक्शन बता देना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter पे फॉलो कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।